दुनिया भर में कोरोना वायरस से दहशत का माहौल है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इस बीमारी को महामारी घोषित किया है। भारत समेत पूरी दुनिया में इस बीमारी से लोग परेशान हैं और कई लोग इसकी चपेट में आ गए हैं। भारत के कई राज्यों में यह बीमारी लोगों को अपनी चपेट में ले रही है। उत्तर प्रदेश में भी इस बीमारी से ग्रसित कई लोगों के लक्षण सामने आने के बाद सरकार ने सभी से सतर्कता बरतने को कहा है। बुंदेलखंड में भी इस बीमारी को लेकर लोगों में खासी दहशत देखी जा सकती है। बीते रोज झांसी में एक मरीज के कोरोना वायरस से पीड़ित होने की खबर सामने आई थी। झांसी जनपद के बड़ागांव के बचावली का रहने वाला यह युवक बीते रोज मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया था। रिपोर्ट में कहा गया था कि इस युवक को कोरोना वायरस है। बाद में उसका इलाज किया गया और उसके सैंपल जांच के लिए लखनऊ भेजे गए। आपको जानकर राहत होगी कि उस युवक के सैंपल की रिपोर्ट लखनऊ से शनिवार को आ गई। जिस युवक को कोरोना वायरस से पीड़ित बताया जा रहा था, उसकी रिपोर्ट फिलहाल नेगेटिव आई है। इससे लोगों में खासी राहत है। फिलहाल मेडिकल कॉलेज के चिकित्सकों ने युवक के रिपोर्ट के नेगेटिव होने की पुष्टि की है। ऐसे में लोगों को झांसी जनपद में कोरोना वायरस से दहशत के साथ राहत की भी खबर है। फिलहाल आज उत्तर प्रदेश व्यापार मंडल के अध्यक्ष संजय पटवारी के नेतृत्व में व्यापार दवा व्यापारियों ने लोगों को कोरोना वायरस से जागरूक करने के लिए एक रैली निकाली। रैली के दौरान व्यापारियों ने लोगों को मास्क आदि वितरित किए। उन्होंने लोगों से इस बीमारी से दहशत की बजाय जागरूक रहने का आह्वान किया।